हमारी सोसाइटी में Abortion यानी कि गर्भ समापन एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है, जिसको लेकर लोगों के मन में बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं, मिसकंसेप्शंस हैं, अफवाहें हैं। कोई इसे पाप मानता है, कोई अपराध मानता है, तो कोई इसे इलीगल मानता है। इसलिए सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि Abortion यानी कि गर्भ समापन होता क्या है। Abortion का मतलब है कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं और किसी भी कारण से अभी बच्चा नहीं चाहती हैं तो आप Abortion करवा सकती हैं। इसे मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी यानी कि एमटीपी भी कहते हैं। Abortion शब्द को सुनकर ही हमारे दिमाग में बहुत सारी बातें आने लगती हैं जो हमने अपने आसपास सुनी होती हैं, जैसे अरे ये तो बच्चा गिराना होता है, जीव हत्या करोगी, गर्भपात तो पाप है ना, या फिर टिपिकल बॉलीवुड फिल्म का वो सीन जिसमें बिन ब्याही माँ बनने पर हीरोइन कहती है, नहीं मैं अपने बच्चे को नहीं मारूंगी। इतनी सारी नेगेटिव बातों से घिरा है ये Abortion शब्द। मगर क्या आप जानते हैं कि Abortion का फैसला किसी के लिए सबसे बड़ी राहत भी हो सकती है, खासकर उनके लिए जो फिजिकली, मेंटली, फाइनेंशियली या इमोशनली अभी बच्चे के लिए बिल्कुल तैयार नहीं हैं। इसके साथ ही और भी कई सिचुएशन हो सकती हैं जिनमें Abortion ज़रूरी हो सकता है, जैसे कि ऐसी प्रेगनेंसी जो फोर्स्ड सेक्स यानी कि जबरन सेक्स से हुई हो, या फिर होने वाले बच्चे को कोई जानलेवा बीमारी हो। कहने का मतलब ये है कि Abortion शब्द को गलत नज़रिए से नहीं देखना चाहिए। हर औरत को ये हक है कि वो अपने शरीर से जुड़ा कोई भी फैसला खुद सोच समझ कर ले सके, और माँ बनना या ना बनना तो बहुत ही बड़ा फैसला होता है। Abortion पूरी तरह से लीगल है। Abortion का हक हमारे देश का कानून हमें देता है। 1971 से यानी कि पिछले 50 सालों से Abortion legal है, और साल 2021 से तो कानून में कई और बदलाव हुए हैं जिससे Abortion करवाने में और ज़्यादा सहूलियत हो गई है। कोई भी महिला जिसकी उम्र 18 साल से ऊपर है वो किसी भी सरकारी या प्राइवेट हॉस्पिटल या किसी रजिस्टर्ड डॉक्टर के क्लिनिक पर जाकर Abortion की मांग कर सकती है। इसके लिए उसे किसी की परमिशन की ज़रूरत नहीं है, ना ही अपने पति या पिता की और ना ही किसी और रिश्तेदार की। 2021 से अनमैरिड महिलाएं यानी कि बिन ब्याही महिलाओं को भी Abortion का कानूनन हक मिल गया है। और लड़की नाबालिग है यानी कि अगर उसकी उम्र 18 साल से कम है तो Abortion के लिए माँ-बाप की परमिशन होना ज़रूरी है। कानून के हिसाब से प्रेगनेंसी के 20 हफ्तों तक डॉक्टर की सलाह से Abortion किया जा सकता है, लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियों में जैसे रेप केस या फिर लड़की नाबालिग है या फिर इंसेस्ट या फिर डिसेबिलिटी केस है तो Abortion 24 हफ्तों तक भी किया जा सकता है।
अगर प्रेगनेंसी के टाइम पर किसी भी वक्त ये पता चलता है कि भ्रूण यानी कि फीटस में कोई फिजिकल या मेंटल डिसेबिलिटी है या एबनॉर्मलिटी है, तो Abortion किसी भी वक्त किया जा सकता है। बस इसके लिए कम से कम तीन डॉक्टर्स के मेडिकल बोर्ड की राय ज़रूरी है। Abortion सरकार की इंश्योरेंस स्कीम जैसे कि आयुष्मान भारत और एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस के अंदर 100% कवर्ड है। मेडिकल Abortion में पंद्रह सौ रुपये तक और सर्जिकल Abortion में पंद्रह हज़ार रुपये तक का इंश्योरेंस कवर मिलता है। और एक खास बात, अक्सर लोग Abortion और लिंग जांच वाले कानून में कंफ्यूज हो जाते हैं। लिंग जांच कराना यानी कि प्रेगनेंसी के पहले ये पता करना कि लड़का है या लड़की, ऐसा करना कानूनन जुर्म है। लेकिन बिना लिंग जांच करवाए Abortion करवाना पूरी तरह से लीगल है और आपका हक भी। किसी भी महिला के मन में ये सवाल उठना लाजमी है कि Abortion होता कैसे है। दरअसल Abortion कराने के दो तरीके हैं, पहला मेडिकल Abortion और दूसरा सर्जिकल Abortion। मेडिकल Abortion वो होता है जिसमें दवाई देकर Abortion किया जाता है। हमारे देश में प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर में यानी कि आठ से दस हफ्ते तक की प्रेगनेंसी में दवा देकर ही Abortion किया जाता है। इस प्रोसेस में आपको प्रेगनेंसी का पता चलते ही डॉक्टर के पास जाना होगा। डॉक्टर आपको दो दवाइयाँ देंगे, मिसोप्रोस्टॉल और मिफेप्रिस्टोन। ये दोनों गोलियां 24 से 48 घंटे के गैप में लेनी होती है। पहली गोली लेने के बाद आपको ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन दूसरी गोली लेने के बाद चार से छः घंटे के अंदर आपको हैवी ब्लीडिंग, शरीर में अकड़न, लूज मोशन, उल्टी जैसा मन, क्रैम्प और पेट दर्द हो सकता है। Abortion होने के बाद भी एक से दो दिन तक ब्लीडिंग हो सकती है। कुछ दिन बाद डॉक्टर अल्ट्रासाउंड करके चेक करते हैं कि Abortion सही से हुआ है कि नहीं। Abortion का दूसरा तरीका, जिसे सर्जिकल Abortion भी कहते हैं, ये भी पूरी तरह से सेफ होता है। बस ये डॉक्टर की निगरानी में किया जाना ज़रूरी है। जब प्रेगनेंसी 10 हफ्ते से ज़्यादा हो जाए और 20 हफ्ते से कम हो तो डॉक्टर आपको सर्जिकल Abortion की सलाह दे सकता है। सर्जिकल Abortion के प्रोसेस में सर्जरी यानी कि ऑपरेशन से Abortion किया जाता है। आपको दर्द का एहसास ना हो, इसके लिए आपको प्रॉपर एनेस्थीसिया भी दिया जाता है। ये सर्जरी बहुत ही नॉर्मल सी होती है। इनफैक्ट Abortion के कुछ घंटों के बाद आप घर भी जा सकती हैं।
Abortion में सेफ्टी का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। दुनिया भर में हर 10 मिनट में एक महिला की मौत अनसेफ Abortion से होने वाली परेशानियों की वजह से होती है। इसलिए याद रहे, जब कभी भी Abortion करवाने की ज़रूरत पड़े तो ना तो कोई अनप्रिस्क्राइब्ड गोली काम करेगी, ना ही कोई घरेलू उपाय। आपको सिर्फ और सिर्फ रजिस्टर्ड डॉक्टर से ही Abortion करवाना है। अगर Abortion बिना डॉक्टर की निगरानी के हो तो सेप्सिस यानी घाव के सड़ने का खतरा है, जो कि जानलेवा हो सकता है। इसलिए Abortion किसी रजिस्टर्ड डॉक्टर की क्लिनिक या फिर अस्पताल में करवाना ही पूरी तरह से सेफ है। Abortion सेफ भी है और लीगल भी। कई लोगों के मन में ये विचार बार-बार आता है कि आपने कोई गलत काम किया है। तो आइए ज़रा इस कंफ्यूजन को भी दूर कर देते हैं। सबसे पहली बात कि अगर Abortion गलत होता तो हमारे देश का कानून इसकी इजाज़त क्यों देता? कानूनी विशेषज्ञों ने सामाजिक और साइंटिफिक नज़रिए से समझकर ही Abortion को एक लीगल स्टेटस दिया है। अगर आप बच्चे की परवरिश के लिए किसी भी कारण से तैयार नहीं हैं या गलती से प्रेग्नेंट हो गई हैं, तो क्या ये बेटर नहीं है कि आप इसे ठीक कर सको? कॉन्डम का इस्तेमाल भूल जाने से या फिर इसके फेल हो जाने से अगर आप अनजाने में प्रेग्नेंट हो गई हैं तो Abortion के रूप में मेडिकल साइंस इसे मैनेज करने का आपको एक मौका देता है। अक्सर Abortion को लेकर लोगों के मन में जीव हत्या या पाप जैसे विचार आते हैं, लेकिन मेडिकल साइंस ये कहता है कि Abortion बच्चे का नहीं, भ्रूण का होता है। प्रेगनेंसी के 20 से 24 हफ्तों तक भ्रूण में नर्व सिस्टम डेवलप नहीं होता है, यानी कि उसे दर्द का एहसास हो ही नहीं सकता। इसलिए दुनिया भर में Abortion कराने की अपर लिमिट 24 हफ्ते है और ज़्यादातर Abortion इस टाइम से पहले ही करवा लिए जाते हैं। तो आप इस बात से तो निश्चिंत हो जाइए कि आप Abortion करवाकर भ्रूण को कोई तकलीफ या दर्द दे रहे हैं। आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि एक बार Abortion करवाने के बाद क्या प्रेगनेंसी फिर से हो पाएगी या नहीं, या फिर कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी। ये मिथ पूरी तरह से मिथ्या है। Abortion के बाद फ्यूचर में बच्चा पैदा करने में कोई परेशानी नहीं होगी। अगर किसी रजिस्टर्ड डॉक्टर की निगरानी में Abortion करवाया जाए तो कोई दिक्कत नहीं आती। इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखें कि रजिस्टर्ड डॉक्टर की देखरेख में ही दवा लेकर या सर्जरी द्वारा Abortion करवाएं। ऐसा करने से आपको भविष्य में कंसीव करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। Abortion के बारे में एक बेहद ज़रूरी बात है जो मैं आपको बताना चाहूँगी। बहुत सी महिलाएं Abortion करवाती हैं और उसके बाद वो गिल्ट महसूस करती हैं, यहाँ तक कि वो डिप्रेशन में भी चली जाती हैं।
ये सिचुएशन बहुत ही नॉर्मल है, लेकिन इस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। गर्भ समापन या Abortion के बाद आप कैसा महसूस करती हैं, ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपने Abortion किस कारण की वजह से करवाया है। हर साल भारत में करोड़ों महिलाएं किसी न किसी कारण से Abortion करवाती हैं। रिग्रेट, पश्चाताप, गिल्ट, उदासी, ये सब महसूस करना बहुत ही नॉर्मल है। इस हालात से निपटने के लिए आप अपने दिल की बात अपने किसी करीबी को बता सकते हैं या इस पूरे प्रोसेस में अपनी फैमिली को इन्वॉल्व कर सकते हैं। आप लव मैटर्स से अपने सवाल पूछ सकते हैं और राय ले सकते हैं। Abortion के बाद डॉक्टर की सलाह के अनुसार अपना ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। याद रखें, Abortion आपका हक है। इस डिसीजन को आप सोच समझ कर लें और कभी भी किसी को ये महसूस ना करने दें कि ये कोई गलत काम है। ये आपका कानूनी, मानसिक और शारीरिक अधिकार है।